भाजपा के जिला सचीव नवीन गोयल ने प्रैस वारता का रोहतक में होने वाली आठ तारिक को प्रदानमंत्री की रेली का गुरुग्राम वासियों को निमंत्रड दिया और साथ ही साथ गुरुग्राम को साथ सुत्रा और हरा भरा बनाने के लिए गुरुग्राम के लोगो अराब राव साफ करने के लिए कुछ सुरुवात किया उसकी सुचना जानकरी देने के लिए था, कि सब को एक इनवाइट करना है कि इस गुरुगाओं को साफ सुतरा अराब राव बनाने में सब लोग साथ दें, इसलिए ये प्रेस कॉंफरेंस बलाए की थी. नवीन गोयल ने बताया कि वे काफी दुनों से लोगों के बीच जाकर डस्ट बिन और कपड़े के थेले बाढ़ रहे हैं जिससे कि लोगों को अपने अभियान का हिस्सा बना सके और लोगों को जागरुप कर सके कि गुरुघराम को किस तरह साफ सुत्रा रखना है जब बच्चे बारत का बविश्य है जब बच्चे इस मुईम से जुड़ जाएंगे तो अपने अभिवावकों को और मिलने वालों को बहुत ज़दा प्रेइडित करेंगे और वो सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव रहते हैं तो हमने स्कूलों में जाकर के परचार कियागी कपड़े के थेले बाटे जाएं और साथ-साथ हमने एक पेपर कप बनवाया है कि प्लास्टिक का कप लोग यूज ना करें पेपर कप करीबर हमने दसला कप बनवाए हैं तो ये चाय की दुकानों पर बाटने कोशिश करेंगे कि पेपर कप उससे मच बेटर है प्लास्टिक कोई ऐसी चीज नहीं है कि सिंगल यूज प्लास्टिक के बिना हमारा जीवन संभव नहीं है नवीन गोयल ने जड़ जागरुता अभियान के तहर एक ऐसी मोहिम की शुरुआत की है जिसमें सिंगल यूज प्लास्टिक का वह पिचार करते नजर आ रहे हैं और नवीन गोयल ने मुभ्योप में सबसे पहले स्कूल में पड़ने वाले पच्चों अपने अभियान का हिस्सा बनाया है नवीन गोयल का मानना है कि यह जो छोटे-छोटे बच्चे HDR में इनको आकर जागरुत कर दिया जाए तो अपने अपने अलाकों में अपने घर में अभियान को पहुचा सकते हैं बच्चों के माध्यम से अभी भावत और आसपास रहने वाले लोग इस अभियान से जुड़ें रहेंगे और एक हमने गरीन गुड़ गावा के लिए एक मुहीम छेड़ी है पोदा बाटने की तो हमने 10,000 गरों में पोदे बटवाए हैं और साथ-साथ फिट गुड़ गावा को ले करके हमने रिक्वेस्ट किये सबसे कि सब लोग फिट रहें योग करें और अपना सिरी का ध्यान रखें और आने वाले 15 तारिकों में एक मैरा थन का भी आविजन कर रहे हैं उसके भी सूचना दे दी जाएगी और इस मैरा थन में कोई रिजिस्टेशन नहीं किया जाएगा ओपन रहे गी है और इसमें बच्चे बुजार्ग महिलाएं सब लोग पार्टिस्पेट करें यह सबसे गुजारिश नविन गोयल ने जन जाकरुकता अभियान के चलते गुरुग्राम में 10,000 पौधे बाटे और अब 10,000,000 कागच के चाए के कप भी गुरुग्राम में बाटने की तैयारी कर रहे हैं मेरी सब 1,500-200 गाडियां और 10 बसीज करीबन 1,000-1,500 लोगों का हमारा टार्गेट है और हम पूरे जोस के साथ पूरे उत्सा के साथ हम वापर जाने का काम करेंगे परसों और एक पॉइंट भी बनाएंगे जहां पर आगए गठे होंगे सब लोग अलग अलगे जगे से का अब हमारी कुछ टीम है जो मेराथन कराती रहती है अभी कोई पका एडिया नहीं है थोड़ी में अडिया लग जगे आपको बता दिया जाएगा यह इसका इक स्पेशल मस्थ है पहले बताना चाहता हूं कि सिंगल यूज प्लास्टिक को यूज ना करे को ले करके है कि सब अली बारे मुझे लग रहा है कि गुल गाम में साई कायोजन हो रहा है और आगे की विवस्ता के साब से बताएंगे अभी तो सुब्सक्राइब